नमस्कार दोस्तों, बहुत ही सरल बढ़िया टॉपिक, बड़े शहर के बच्चे एंड सरकारी नौकरी। ये एस्पेक्ट पे सरकारी नौकरी पे अभी तक मैंने कवर नहीं किया, अलग अलग एस्पेक्ट्स पे मैंने किया है। बड़े शहर के जो बच्चे हैं उनको सरकारी नौकरी नहीं करनी चाहिए, इज़ द मैसेज. उसका कारण मैं बता रहा हूँ क्योंकि मेरे पास कंसल्टेशन में बहुत लोग आ रहे हैं। सरकारी नौकरी निकालने के लिए तो आपको एक एग्ज़ाम चाहिए। अगर आपके पास एक पर्टिकुलर तरह की अकल है और मेहनत है तो एग्ज़ाम निकाल देता है, कोई भी निकाल सकता है। छोटे शहर बड़े शहर उसमें इतना वो नहीं है, पर बड़े शहर के बच्चे खुश नहीं हैं सरकारी नौकरियों में, इज़ द मैसेज. नहीं रह पाते वो छोटे शहरों में जाके। गुड़गांव का बच्चा हरियाणा गवर्नमेंट में जाकर जींद में, फतेहाबाद में खुश नहीं रह सकता। जो यहाँ के स्कूलों में पढ़ा है, यहीं पैदा हुआ है, यहीं घुमा फिरा है, ये मैं बता रहा हूँ। वही चीज़ आप अपने प्रांतों में चेक कर लो। अगर आप छोटे कस्बे से आते हैं, छोटे शहर, छोटे गांव से आते हैं तो ठीक है, करो सरकारी नौकरी लो, और वो उन्हीं में आप रहोगे, आपको इज्जत भी ज़्यादा मिलेगी, न्यूसेंस भी ज़्यादा है, क्योंकि सारा तंत्र ही उस तरह से चलता है कि मेरा काम हो जाए, मेरा बच्चा उसके अंदर है, तो आपको फीलिंग आएगी। बड़े घर के, बड़े घर में भी अब मैं बता दूंगा, जो अमीर थोड़े हैं, अपर मिडिल क्लास हैं या मिडिल मिडिल क्लास वाले भी हैं, उनके बच्चे भी खुश नहीं हैं सरकारी नौकरियों में, क्योंकि उनके परिवार को वो डायरेक्टली अफेक्ट कर ही नहीं सकते। आप चेन्नई में लगे हुए हैं, हरियाणा के रहने वाले हैं, क्या भला कर दोगे आप? आप किसी बैंक पीएसयू में चले गए, बैंक पीएसयू पे मैंने पहले भी एक बार वीडियो बनाया था। पीएसयू बैंक्स को कृपया करके छोटे शहरों के लोग ही ज्वाइन करें, क्योंकि ऐसी ऐसी जगह पोस्टिंग्स हैं कि सारे मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट यूज़ हो जाएंगे आपके खच्चर तक कई बैंकों में पहुंचने के लिए। मीन्स ऑफ वो मोड्स ऑफ ट्रांसपोर्ट पढ़ते हैं ना फर्स्ट क्लास सेकंड क्लास में, कि ये जहाज़ है, जहाज़ से नीचे ट्रेन है, ट्रेन से नीचे गाड़ी है, कार है, फिर बस है, फिर ट्रैक्टर है, फिर टेम्पो है, फिर वो विक्रम है, फिर वो स्कूटर है, फिर वो साइकिल है, फिर वो खच्चर है। तो वो वहाँ तक लेवल तक चले जाओगे और फिर बड़ा दुखी होगे और फिर लाइफ में कुछ आगे बढ़ता नहीं दिखेगा। बहुत लोगों की बीवियाँ नौकरी नहीं कर पाती क्योंकि वो सरकारी नौकरी में होते हैं, क्योंकि घूमी घूमी करते रहते हैं। वो आराम से डीपीएस की टीचर बन जाती, पचास हज़ार एक बड़े शहर में रह रहे होते हैं, पचास हज़ार करके वो पीआरटी, पीजीटी, टीजीटी, पीजीटी को और भी पैसे मिलते हैं, पर मैं एवरेज तनख्वाह बता रहा हूँ, वो खुश रहते। आप भी अपनी कर ले। तो बड़े शहर वालों, आपका बड़े शहर में अगर घर है तो आपको कहीं जाने की, छोटे शहरों में नौकरियों की करने की ज़रूरत ही नहीं, बाईपास का वर्थ it ही नहीं है ना, पैसा इतना है, मज़ा आएगा ही नहीं, रह ही नहीं पाओगे। वो वो चीज़ कि हाँ सिक्योरिटी ऑफ नौकरी येस, पर सिक्योरिटी ऑफ प्लेस नहीं है, आज यहाँ कल वहाँ, और बीवी से दूर रहना पड़ेगा आपको। कितने लोग हैं जो ये वीडियो देख रहे हैं और इस सिचुएशन में ऑलरेडी हैं, प्लीज़ कमेंट सेक्शन में लिखें, ताकि जो लोग इस सिचुएशन में घुसने की कोशिश कर रहे हैं और वो उस बड़े शहर या upper middle class, middle middle class को बिलोंग करते हैं, तो वो सरकारी नौकरी में ना फंसें, किसी भी तरह की, किसी भी तरह की सरकारी नौकरी में ना फंसें। सरकारी नौकरियों में आने वाले टाइम में जो सेंस ऑफ परसीव्ड इज्जत थी वो नहीं मिलेगी। बहुत लोगों को पीड़ा हो जाती है कि जिसकी कल लगी है मैं उसकी ये चीज़ हटा रहा हूँ, तो कहेगा क्या बकवास कर रहा है तू, ऐसा मत कर तू, तो मतलब वो दर्द इसलिए हो रहा है क्योंकि उनको लग रहा है कि शायद मेरी बातों से इन्फ्लुएंस हो जाए। मैं ना सरकारी कर्मचारी की इज्जत बढ़ा सकता ना घटा सकता। मैं as a commentator, as an observer जो समाज में हो रहा है उस चीज़ को देख के बता सकता हूँ। आँखों देखा हाल, ऑल इंडिया रेडियो वाला आँखों देखा हाल, तो आँखों देखा हाल ये है आज के दिन, और वो आगे और आपको दिखेगा। तो people who will come into the government jobs will not get that kind of social status which they have been enjoying for such a long time till now. And if you happen to belong to a, a decent income wali family and happen to stay in a bigger share in good schools, तो जहाँ से आप पढ़े हैं तो वहाँ से आपको सरकारी नौकरी में फ़ायदा नहीं होगा। आपके बच्चे, आप चाहेंगे कि आप जिन स्कूलों में पढ़े हैं एटलीस्ट उन स्कूलों में पढ़ें, इफ़ नॉट बेटर, वो आपको अपॉर्चुनिटी नहीं मिलने वाली, आपकी वाइफ को काम करने की अपॉर्चुनिटी नहीं मिलने वाली, आपको ग्रोथ की अपॉर्चुनिटी नहीं मिलने वाली कि आप कहीं इन्वेस्ट कर लें, मॉनिटर कर लें, घर बना लें, कुछ कर नहीं होने वाला। और यहाँ से यहाँ, वहाँ से यहाँ, इटावा से पोस्टिंग वो होगी, मिर्ज़ापुर हो गई, फिर वहाँ से कहीं सुपौल डिस्ट्रिक्ट में जा रहे हो बिहार में, कहीं मोतिहारी में जा रहे हो, बलिया, कुछ नहीं रखा वहाँ पे, कुछ नहीं रखा। अगर आप बड़े शहर के थे, छोटे के थे तो आप यूज टू हो, फिर आप छोटे शहर वाले तो पूरे जलवे ले लेते हैं, उन्हें तो पूरी नॉनसेंस, न्यूसेंस और दबंगई करनी सब आती है, अपने रील्स बनाना, ताता तीना करना, दिखाना, सब जलवे पूरे लेना, उन्हें तो स्वाद आ जाएगा। पर उनका भी स्वाद जा रहा है सात आठ साल में, ये भी एक फैक्ट है। तो जो छोटे शहरों वाले भी बन रहे हैं वो भी सरकारी नौकरी में दस साल तक छिक जा रहे हैं। छिकने का मतलब होता है अति हो चुकी है उनकी। और जो बड़े शहरों से आ रहे हैं वो तो दो साल के अंदर ही पक जा रहे हैं। फिर दो साल पकने के बाद क्या प्रॉब्लम हो रही है, छूट नहीं रही, क्योंकि सरकारी नौकरी is like riding a tiger. आप उसको राइड तो कर सकते हो, मज़ा तो आता है, पर तो उतरते हुए डर लगता है, ऐसा लगता है कि खा जाएगा, तो वो छूटती भी नहीं, क्योंकि इतनी मेहनत से मिलती है और इतनी सेंस ऑफ अचीवमेंट मिलती है। The the first time a सरकारी नौकर will ever tell his family और फ्रेंड्स और एनीबडी कि मैं नौकरी छोड़ना चाहता हूँ, सारी दुनिया का पहला रिएक्शन पागल है क्या, पागल है क्या, <laughs> ये रिएक्शन सबको मिलेगा, पागल है क्या, क्योंकि यार दुनिया तो वहाँ लगी है, तू छोड़ रहा है। तो छोड़ रहे हैं, छोड़, मैं पहले ही बोल रहा हूँ जॉय मत।
बड़े शहर में दस हज़ार चीज़ें आप कर सकते हो अगर आपका बेस है, सेटअप है, आपको किराया नहीं देना है, बहुत अपॉर्चुनिटीज़ है। सरकारी नौकरी प्लीज़, जो गरीब तबका है, पिछड़ा तबका है हमारा समाज का, उनके लिए ये छोड़ दो नौकरियाँ। आपका परिवार अगर एक लेवल से ऊपर हो गया, अब ये बड़ी बात करते ना मुझे लोग ना उस तरह कर देंगे, इंक्लूडिंग वो लोग जिनको अपॉर्चुनिटी मिल जाएगी। मान लो मेरे वीडियो से पाँच हज़ार लोगों ने सरकारी नौकरी नहीं करी, वो पाँच हज़ार सरकारी नौकरी किसी गरीब परिवार को मिल गई, तो ये गरीब परिवार मेरी क्लैपिंग नहीं करने वाला, मुझे भी पता है। वो क्या क्या बकवास कर रहा है ये, मतलब because they want that feeling. मैं वो फीलिंग नहीं मिलने वाली, मैं ये भी बता रहा हूँ। जब तक आप लोगों के ये मैसेज, ये देखो ना कंट्री का, जब तक वो आपके हाथ में आई, आपका वो गेम ही कच्चा हो गया, आपकी कच्ची होगी। बचपन में हम खेलते थे, जिनको याद होगा पक्की है कच्ची है, वो समझ जाएंगे मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ। छोटा बच्चा जब करता था ना, उसकी कच्ची रहती थी, उसको लगता था उसके पास कुछ है, उसके हाथ में कुछ था नहीं। बड़े लोग खेला करते थे। अभी सरकारी नौकरियों में सरकारी नौकर की यही लाइफ है, उसको लगता है कि पता नहीं वो क्या देश बदल देगा, कर देगा, कुछ नहीं भाई, कुछ नहीं बदल सकता। सरकारी नौकर अपने घर का, अपने दफ्तर का पेंट नहीं बदल सकता, दफ्तर की कुर्सी नहीं बदल सकता, वो उसका जो पेन स्टैंड है उसको नहीं बदल सकता, उसका जो प्रिंटर है ना उसको नहीं बदल सकता। ये असलियत है। पॉलिटिशियन लेवल पे ही चेंज हो रही है। सरकारी नौकर बहुत ही नौकर किस्म का इंसान है, ये आके आपको कोई खुल के बताएगा नहीं कि सरकारी कर्मचारी कैसे बताए यार, अपनी बेइज्जती कौन कराएगा, कोई नहीं कराएगा। अब मेरे जैसा आके मेरे को कोई फ़ायदा नहीं होता करने का, लेकिन मेरा क्या काम है, हर एक दो महीने में मेरा मन कर जाता है। अभी एडवाइज़र टू पीएम है सानियाल जी, उनने भी कुछ ऐसे वीडियो वगैरह बनाए, ये वाले तो मैं बहुत पहले से बना रहा हूँ कि भी सरकारी नौकरी में टाइम वेस्ट मत करो। एक दिन सरकारी नौकरों को मेरे को लग रहा है आने वाले टाइम में एक साल में सरकारी नौकरों को बताया जाएगा ऑफिशियली, टाई टू पहन के अधिकारी ऐसे आएंगे और बोलेंगे कि हमारी बकवास नौकरी है, मत आओ। ये ऊपर पॉलिटिशियंस बोलेगा, ताकि ये जो इतना गदर मचा पड़ा है ना कि ये नौकरी, सरकारी नौकरी, हाई नौकरी, हाई रिजर्वेशन, ये थोड़ा कम हो। ये फेसबुक के माध्यम से, ट्विटर के माध्यम से, व्हाट्सएप के माध्यम से, यूट्यूब के माध्यम से, सोशल मीडिया के माध्यम से ये धीरे धीरे जो ये कंपटीशन की तैयारी कराने वाले जो दिखाते रहते हैं ना पीछे बैकग्राउंड म्यूजिक लगा के कि वो गाड़ी से उतर रही है, ताता तीना होना है, उनका के ताता वो हो रहा है, वो खुद ही आके एक दिन आपको काली सच्चाई बताएंगे कि नहीं नहीं, it's very tough and don't waste your time. And पर बोला नहीं जाता उनसे भी, ये भी तकलीफ़ का एक विषय है क्योंकि कैसे बोले, उनने पूरी लाइफ लगा दी और फिर बोलेंगे कि जो हम जहाँ पहुँचे वो क्या पूरा मीनिंगलेस है भाई साहब। तो वो बोलना भी मुझे पता है कि it's not easy, I understand that pain of theirs, but then maybe people like me, independent observers will come and tell you कि भाई तुम खुल्लम खुल्ला बता दी, ठीक ठाक घर का है थारा, जिसे कहते हैं ना हरियाणवी में देसी भाषा में, भाई थारा ब्योंत ठीक है ना, समझो ब्योंत क्या है जो I am trying to address my this thing core audience Haryana वाले, जिनका ब्योंत ठीक है ना भाई, टाल मारो, it's not worth it, it's not worth it. वो बोलेंगे नहीं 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 तुम्हें क्या पता है, तो घूस खा जाएंगे इसे। मैं कुछ स्विट्ज़रलैंड में नहीं बैठा, मैं यहीं बैठ के बता रहा हूँ, it's not worth it. When I say it's not worth it, I say that 2024 में सरकारी नौकरी जो लेगा वो 2060 तक करेगा ना भाई मेरे, 24 साल का लगा तो 2060 तक करेगा, ठीक है। तो वर्थ इट नहीं है जिस डायरेक्शन में हम जा रहे हैं। फंस जाओगे, कहीं के भी नहीं रहोगे। सरकारी नौकरों से जाके पूछ लो, रिश्तेदारी में जो हो, जिसकी 10 12 14 साल सर्विस होगी, उससे पूछो भाई तेरे स्वाद आ रहे हैं या नहीं आ रहे। अगर वो कह दे आ रहे हैं और ऐसे 5 लोग मिल जाएं आपको कहीं भी बोलने वाले जो स्वाद आ रहे हैं, 5 लोग सरकारी नौकरी में 10 साल से ऊपर की होनी चाहिए। 1 साल 2 साल में तो स्वाद आते हैं, हनीमून पीरियड होता है। उस 10 साल से ऊपर वाला 5 बोल दे तो कर लेना। 5 नहीं मिलेंगे, 3 भी नहीं मिलेंगे, 2 भी नहीं मिलेंगे, 1 मिल जाता है, एक आधा मजा लेने वाला तो मिल जाएगा कहीं ना कहीं, 2 नहीं मिलने वाले, मैं आपको ये बता रहा हूँ, आप चेक करके देख लेना। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। Thank you.